Welcome to my channel. I am Simran Sahni and आज मैं आपको पढ़ाऊंगी क्लास ट्वेल्थ की macro economics का chapter government budget and the economy. तो ऑल those जो पहली बार मेरे चैनल को देख रहे हैं, मैं क्लास ट्वेल्थ की इकोनॉमिक्स पढ़ा चुकी हूँ अपने चैनल पे। सभी वीडियोस का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। And I have also taught class twelfth political science, तो अगर आप political science के स्टूडेंट हो तो वो भी आप जाके मेरे चैनल से पढ़ सकते हो। सेकेंडली, ये जितने भी इकोनॉमिक्स के चैप्टर है उन सब के notes hand written, I know lockdown चल रहा है, सब बच्चों को नोट्स की इस समय बहुत ज़रूरत है, तो वो आपको नीचे एक Blogsite का लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आपको नोट्स मिल जाएंगे। ओके, तो नोट्स के टेंशन तो मैं नहीं लेनी है, चैप्टर यहाँ पर एक्सप्लेन हो रहा है। All you have to do is to study and share all my videos with your classmates. So please अपने सारे फ्रेंड्स की हेल्प करो इस टाइम पर। You have to help your school also, जिससे कि जितने भी बच्चे हैं, चाहे स्कूल कभी भी खुले बट उनकी पढ़ाई का नुकसान ना हो। तो please share my videos with your friend and let's start today's explanation. हम पढ़ेंगे GOVERNMENT BUDGET AND ECONOMY के बारे में। ये एक बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग चैप्टर है हमारी इकोनॉमिक्स का। सो, इसमें हम जानेंगे कि हमारी जो गवर्नमेंट है वो किस तरीके से वर्क करती है, गवर्नमेंट कहाँ से पैसा कमाती है, कितना खर्चा करती है, इस सब के बारे में हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। So let's start the explanation. Budget, तो सबसे पहले हम GOVERNMENT BUDGET का मीनिंग देखेंगे एंड उसकी डेफिनेशन। तो GOVERNMENT BUDGET का मीनिंग होता है it is an annual statement of estimated estimated government receipts and government expenditure. यानी कि ये एक एनुअल स्टेटमेंट है। एनुअल मतलब क्या होता है? सालाना, जो यानी कि जो साल के आखिर में आएगी या साल के शुरू होने से पहले आएगी। एनुअल मोस्टली ये क्या है, साल के खत्म होने पर आती है, जब कोई न्यू ईयर स्टार्ट होने वाला होता है उसमें हमारा बजट बनता है। आगे पढ़ाऊंगी। एनुअल स्टेटमेंट ऑफ एस्टिमेटेड, यानी कि एस्टिमेटेड है, अंदाज़ा लगाया गया है। क्यों? क्योंकि ये आने वाले साल के लिए बनता है। फॉर एग्जांपल अभी 2020 चल रहा है, अगर 2021 का बजट बनेगा तो उसको हम क्या बोलेंगे, एस्टिमेट ही तो करेंगे। हमें क्या पता है 2021 में क्या हालात होंगे, किस तरीके से हमें अपना बजट बनाना है। तो जो एस्टिमेट्स लगाते हैं हमारे सारे जितने भी हमारे लीडर्स हैं जो फाइनेंस को होल्ड करते हैं, तो वो जितना भी एस्टिमेटेड गवर्नमेंट रिसिप्ट्स, रिसिप्ट्स क्या होती है, गवर्नमेंट की कमाई। रिसिप्ट्स मतलब क्या है, गवर्नमेंट की, जहाँ से भी गवर्नमेंट कमाई करेगी। और एक्सपेंडिचर मतलब गवर्नमेंट जहाँ पर भी अपना खर्चा करेगी। यानी कि अब आप रिसिप्ट सोचो गवर्नमेंट, आगे हम बहुत डिटेल में पढ़ेंगे रिसिप्ट्स और एक्सपेंडिचर के बारे में, बट छोटा सा अगर आप जानना चाहो तो रिसिप्ट्स कहाँ से आती है, गवर्नमेंट पैसे कमाई कहाँ से करता है, यू ऑल नो, टैक्स हो गया, वैट हो गया, जीएसटी हो गया और फाइन्स हो गए, ये सब चीज़ों से गवर्नमेंट पैसा कमाती है। और एक्सपेंडिचर क्या हो गया, गवर्नमेंट का एक्सपेंडिचर तो होता ही रहता है, आप सबको पता है, हेल्थ के ऊपर इतना एक्सपेंडिचर है, एजुकेशन पर है, रोड बनाने पर है, ट्रेन बनाने पर है, list goes on and on. तो गवर्नमेंट का खर्चा भी बहुत ज़्यादा होता है एंड गवर्नमेंट की कमाई भी होती है। तो ये जो एनुअल स्टेटमेंट होता है जो साल के नेक्स्ट ईयर के शुरू होने से पहले आता है, उसको क्या कहते हैं हम? GOVERNMENT BUDGET. ठीक है, अब हमें पढ़ना है फिस्कल ईयर या फिर इसको हम फाइनेंशियल ईयर भी कहते हैं। जो GOVERNMENT BUDGET होता है वो फिस्कल ईयर के स्टार्ट होने पे आता है। कौन पेश करता है हमारा GOVERNMENT BUDGET? हमारे जो कंट्री के प्रेसिडेंट होते हैं वो लेकर आते हैं हमारा GOVERNMENT BUDGET. ओके, तो फिस्कल ईयर क्या है? The year starting from first April of current year. Year कहाँ से स्टार्ट हो रहा है? जैसे हमारा न्यू ईयर कब शुरू होता है? हमारा न्यू ईयर वन जनवरी से स्टार्ट हो जाता है, बट फिस्कल ईयर का जो न्यू ईयर है वो फर्स्ट अप्रैल से स्टार्ट होता है, यानी कि जो भी साल चल रहा है, जैसे कि 2020 का फर्स्ट अप्रैल। और ये खत्म कब होगा? ये खत्म होगा on thirty first March of next year, या फिर हम फॉलोइंग ईयर भी कह सकते हैं। एक बार इसकी डेफिनेशन दोबारा पढ़ते हैं। The year starting from first April of current year and ending on thirty first March of following year, यानी कि फर्स्ट अप्रैल, अगर आप ये लॉकडाउन वाली सिचुएशन भूल जाओ और अगर सब कुछ ठीक चल रहा होता है तो फर्स्ट अप्रैल 2020 को हमारा फिस्कल ईयर स्टार्ट हुआ एंड थर्टी फर्स्ट मार्च 2021 को हमारा जो फिस्कल ईयर है वो खत्म होगा। तो इस तरीके से इकोनॉमिक्स का न्यू ईयर होता है। इकोनॉमिक्स अपना न्यू ईयर वन जनवरी को नहीं बनाते, यानी कि फाइनेंशियली हमारा न्यू ईयर वन जनवरी को नहीं होता है, वन अप्रैल से थर्टी फर्स्ट मार्च तक का होता है। तो आई होप तुम्हें फिस्कल ईयर समझ में आ गया होगा एंड कभी भी तुम इसकी डेफिनेशन नहीं भूलोगे। लर्न क्या करना है समझ गए, इंग्लिश में बना के अपने आप लिख देना। अब हमें पढ़ना है, जब हम पढ़ते हैं ये चैप्टर तो हम इसमें मेनली यूनियन बजट के बारे में बात करेंगे, यानी कि जो सेंट्रल लेवल पे वैसे GOVERNMENT BUDGET जो है वो स्टेट गवर्नमेंट का भी बनता है, लोकल गवर्नमेंट का भी बनता है, पंचायत का भी बनता है, बट हमें सिर्फ यूनियन लेवल यानी कि जो हमारी सरकार है, सेंट्रल गवर्नमेंट है, उसका पढ़ते हैं। तो उसको हम क्या कहते हैं? यूनियन बजट। ठीक है, जो यूनियन बजट होता है वो किसका बजट होता है? हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट का बजट होता है। इसको कहाँ पर पेश किया जाता है? इसको पार्लियामेंट में पेश किया जाता है। पार्लियामेंट के जो मेंबर्स होते हैं वो उसमें वहाँ पे सब इकट्ठा होते हैं एंड जो हमारे प्रेसिडेंट है वो अनाउंस कर देते हैं हमारे बजट को। बजट तब अनाउंस होता है जब प्रेसिडेंट कहते हैं इस डेट को बजट अनाउंस हो जाना चाहिए, या फिर last working day of February को हमारा बजट अनाउंस होता है। Last working day of February समझ लो आप ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी एट या फिर ट्वेंटी नाइन फरवरी को हमारा जो बजट है वो लॉन्च हो सकता है। आपने देखा है न्यूज़ चैनल अभी रिसेंटली भरे हुए थे, ये चेंज आ रहा है, ये चेंज आ रहा है, ये चेंज आ रहा है, क्योंकि तब तक कोरोना वायरस आउटब्रेक इतना तो था नहीं। तो हर साल हमारा नया बजट आता है एंड उसके हिसाब से हमारी इकोनॉमी चलती है। हमने सोच रखा होता है, एस्टिमेट लगा रखा होता है। आपको पता है अब जब अगर कोई घर में भी कई लोगों के होता है कि पहले ही एस्टिमेट लगा के रख लेते हैं, दूध वाले को इतना देना है, इसको उतना देना है, उसको उतना देना है, फिर जिससे कि जो बजट है वो आसानी से चल सके। सेम हमारी गवर्नमेंट भी करती है। नेक्स्ट हमें पढ़ना है अब आ गए हैं हम अपने मेन टॉपिक पे, OBJECTIVES OF GOVERNMENT BUDGET, यानी कि ये जो गवर्नमेंट है हमारी वो बजट बनाती क्यों है, क्यों बनाती है। ये पांच ऑब्जेक्टिव है, इन्हें आज तुम्हें लर्न करना है। ये यहाँ मैंने इनकी हेडिंग लिखी है मेरे notes. Now come to the point, मैंने आपको बताया था नोट्स आपको मिल जाएंगे मेरी Blogsite के लिंक में। तो नोट्स इनकी डिटेल चार चार पाँच पाँच लाइन की जो इनकी डेफिनेशन है, इनके अंदर क्या क्या आता है वो आपको मेरे नोट्स में मिल जाएंगी, टेंशन नहीं लेनी है। यहाँ मैं तुम्हें एक्सप्लेन करूंगी, वहाँ तुम्हारे नोट्स में तुम्हें आंसर मिल जाएगा। सबसे पहला ऑब्जेक्टिव है हमारे GOVERNMENT BUDGET का इकोनॉमिक स्टेबिलिटी, यानी कि इकोनॉमी को स्टेबल रखना। हमारी इकोनॉमी में बहुत सारी कंडीशंस होती हैं, जैसे कि इन्फ्लेशन। इन्फ्लेशन वो सिचुएशन होती है जब डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, जब डिमांड किसी चीज़ की बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है उसे कहते हैं इन्फ्लेशन। डिफ्लेशन जैसी सिचुएशन आती है जब जो हमारी कंट्री है उसमें लोगों के पास पैसा ख़त्म हो जाता है और डिमांड बहुत कम हो जाती है। और सिचुएशंस होती हैं इकोनॉमिक बूम, यानी कि इकोनॉमी बहुत तेज़ी से ग्रो कर रही है, बहुत ज़्यादा तेज़ी से, ठीक है। तो हर चीज़ की अति भी गंदी होती है, तो अगर इकोनॉमिक बूम होता है तो भी गवर्नमेंट के लिए ज़्यादा अच्छा नहीं है। या फिर रिसेशन, यानी कि लोगों की जॉब छूट रही है, लोग बहुत परेशान हो जाते हैं ऐसी स्टेज में। अगर इन सब चीज़ों से बचाने के लिए, इन सब वर्स्ट सिचुएशन से, इन्फ्लेशन, डिफ्लेशन, बूम, रिसेशन, इन सबसे बचाने के लिए हमें इकोनॉमिक स्टेबिलिटी लाने के लिए जो हमारी गवर्नमेंट है वो बजट बनाती है, सब कुछ सोच के चलती है। तो now you understand that ये जो वर्स्ट सिचुएशंस है इनसे हमें बचाने के लिए, इकोनॉमिक स्टेबिलिटी लाने के लिए हमारा पहला GOVERNMENT BUDGET का जो ऑब्जेक्टिव हो गया। नेक्स्ट है आपका equitable distribution of income and wealth. अब आपको सबको पता है इंडिया में एक कहावत बहुत अच्छे से सबको पता होता है कि अमीर अमीर होते जा रहे हैं और गरीब गरीब होते जा रहे हैं। तो वो क्यों है? क्योंकि जितना भी पैसा है वो अमीरों की जेब में है एंड बेचारे गरीब और गरीब होते जा रहे हैं। तो इस सिचुएशन को कम करने के लिए, इस सिचुएशन को कम करने के लिए गवर्नमेंट के पास दो टूल्स होते हैं। वो क्या दो टूल्स हैं? एक है टैक्स, दूसरा है सब्सिडीज। एक है टैक्स, दूसरी क्या है? सब्सिडीज। तो गवर्नमेंट क्या करती है? गवर्नमेंट ऐसे टैक्स लगाती है, ऐसे कुछ रूल्स बनाती है कि अमीरों के ऊपर तो टैक्सेस लगाए जाए एंड गरीबों को सब्सिडी दी जाए, जिससे कि जो अमीरों की जेब का पैसा है थोड़ा सा, सारा नहीं, थोड़ा सा चला जाए हमारे गरीबों के पास, जिससे वो अपनी ज़िंदगी आसानी से जी पाए। तो equitable distribution of income and wealth, at least equality तो होना, ऐसा तो ना होना कि कहीं किसी बेचारे के पास खाने तक को नहीं है और कोई दुबई में मज़े कर रहा है जाकर। तो इन सब सिचुएशंस ना हो, इसलिए हमारी GOVERNMENT BUDGET के अंदर टैक्स और सब्सिडीज लगाकर equitable distribution of income and wealth करती है। नेक्स्ट आ जाता अपना, आपका सेकंड भी हो गया। एलोकेशन ऑफ रिसोर्सेज में हमें ये बताया जाएगा कि देखो गवर्नमेंट ही है हमारी जो उस एरिया में काम करती है जहाँ पे जो प्रॉफिट है वो कम होता है। प्रॉफिट क्या होता है? कम होता है। अगर कोई पर्सनल फर्म है, इंडिविजुअल फर्म है या कॉरपोरेशन है, हर एक फर्म्स के क्या मोटिव होता है कि प्रॉफिट ज़्यादा हो, तो उन एरियाज़ में कौन काम करेगा, जैसे कि गवर्नमेंट स्कूल, गवर्नमेंट हॉस्पिटल, उन एरियाज़ में कौन काम करेगा जिसमें प्रॉफिट कम होता है बट जो इन्वेस्टमेंट होती है, जो पैसा लगता है वो ज़्यादा होता है। तो उन जगहों में हमारी जो गवर्नमेंट है वो काम करती है जहाँ पे इन्वेस्टमेंट ज़्यादा है बट प्रॉफिट कम है। और हमारी गवर्नमेंट कोशिश करती है कि रिसोर्सेज ऐसे एलोकेट हो कि पैसा वहाँ लगे जहाँ पे प्रोडक्शन होने से हमें फ़ायदा हो। जैसे कि गवर्नमेंट चाहती है कि एलपीजी की एलपीजी क्या होती है, गैस सिलेंडर, उसमें उसका प्रोडक्शन हो, केरोसिन ऑयल का प्रोडक्शन हो और एग्रीकल्चर का प्रोडक्शन हो। तो इन सब जब प्रोडक्शन होते हैं इनमें जो गवर्नमेंट है वो सब्सिडी देती है। सब्सिडी मतलब क्या होता है? सब्सिडी मतलब गवर्नमेंट कुछ कट दे देती है कि थोड़ा सा पैसा हम लोग गवर्नमेंट अपने पास से पे करती है, जो लोग आम जनता होती है उसे कट मिल जाता है। तो एलपीजी हो गई, केरोसिन ऑयल, एग्रीकल्चर जो एसेंशियल गुड्स है उनकी प्रोडक्शन में जो गवर्नमेंट है वो सब्सिडी देती है। और ऐसे गुड्स जैसे कि टोबैको, तंबाकू, और क्या हो गया cigarette, I don't know the spelling of cigarette, और क्या हो गया हमारा अल्कोहल, लिकर, इन सब की जो प्रोडक्शन है, जो गवर्नमेंट है उस पे जो हमारी गवर्नमेंट है वो क्या लगाती है, टैक्स। अब शराब इतनी ज़्यादा महँगी क्यों होती है, क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट बहुत ज़्यादा टैक्स लगाती है। गवर्नमेंट टैक्स क्यों लगाती है? जिससे लोग अल्कोहल कम कंज्यूम करें और वो जो टैक्स है उसको गवर्नमेंट यूज़ करती है हमारी भलाई के लिए। क्यों? अगर ज़्यादा अल्कोहल लोग पियेंगे तो वो भी गलत बात है, तो उस पर ज़्यादा टैक्स लगता है, उस टैक्स का गवर्नमेंट यूज़ करती है गरीबों की मदद करने के लिए। तो इस तरीके से गवर्नमेंट वर्क करती है और उन जगहों पे भी सिर्फ गवर्नमेंट ही वर्क करती है, जैसे कि गांव में जाकर स्कूल बनाती है, ये सब काम हमारी गवर्नमेंट का है क्योंकि इन्वेस्टमेंट ज़्यादा होती है और जो प्रॉफिट है वो कम होता है। नेक्स्ट आपका आ गया है control and manages public sector undertakings. देखो आपने क्लास सेवेंथ एट्थ की ज्योग्राफी में पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स के बारे में पढ़ लिया था, बहल हो गई, कुछ स्टील, ऐसे आपको मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कौन कौन सी पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स है। तो गवर्नमेंट की है वो public sector undertaking, public sector मतलब गवर्नमेंट की है तो ऑब्वियस है गवर्नमेंट ही उसे मैनेज करेगी, तो गवर्नमेंट मैनेज करती है। कभी कभी गवर्नमेंट को अगर पैसे की ज़रूरत पड़ती है तो वो अपनी पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स को बेच भी देती है। अभी रिसेंटली हुआ था, तो अगर गवर्नमेंट को पैसे की ज़रूरत है तो वो बेच भी देती है, कभी खरीदती है। तो इस तरीके से गवर्नमेंट सब कुछ मैनेज करती है। सेकेंडली, गवर्नमेंट हमें सारी एसेंशियल चीज़ें प्रोवाइड करती है, वाटर सप्लाई, रेलवेज, और क्या हो गया हमारा जितनी भी हमारी एसेंशियल चीज़ें हैं जैसे रोड हो गया, पब्लिक ट्रांसपोर्ट हो गया, वो सब भी पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स में आता है। तो गवर्नमेंट उसे कंट्रोल भी करती है, कहीं मेट्रो बननी है, कहीं, अ, अंडरग्राउंड सबवे बनना है, वो सब चीज़ें भी हमारी गवर्नमेंट डिस्कस करती है और वही हमारी गवर्नमेंट जो है उसी को मैनेज करते हैं। तो control and manage public sector undertakings भी आप समझ गए होंगे। लास्ट पे आ गए हम अपने रिडक्शन ऑफ पॉवर्टी। गवर्नमेंट का मेन काम क्या है? आज़ादी के बाद से ही जवाहरलाल नेहरू ने ही सबसे पहले कह दिया था कि सबसे बड़ी प्रॉब्लम इंडिया के अंदर क्या है कि रिडक्शन ऑफ पॉवर्टी, गरीबी को हटाना। तो इसलिए गवर्नमेंट क्या करती है, वही पहले वाला जो हमने इसमें पढ़ा था रिएलोकेशन ऑफ रिसोर्सेज में और इसमें इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन में, कि अमीरों के ऊपर टैक्स लगाएगी, गरीबों को सब्सिडी देगी। और क्या होता है, reduction of poverty. And secondly हमारी जो गवर्नमेंट है वो क्या करती है, रिडक्शन ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट। आपको अनएम्प्लॉयमेंट का मतलब को तो पता है क्या होता है, बेरोजगारी, जब लोगों के पास कोई काम नहीं होता। तो ये गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो हमारी कंट्री के अंदर जॉब्स जनरेट करे। कभी-कभी गवर्नमेंट अनस्किल्ड जॉब क्रिएट करती है, जैसे कि रोड बनाना, ट्रेन बनाना, इसमें अनस्किल्ड लेबर, मजदूर वगैरह लगते हैं। कुछ स्किल्ड जॉब होती है, गवर्नमेंट अपनी कोई कंपनी खोले। फर्दर ऑन गवर्नमेंट का ही काम है कि वो पॉवर्टी भी हटाए और वो अनएम्प्लॉयमेंट भी हटाए। तो पॉवर्टी हटाने के लिए क्या करेगी गवर्नमेंट? गवर्नमेंट स्कूल बनाएगी, गवर्नमेंट हॉस्पिटल बनाएगी, सब्सिडी देगी, बच्चों की पढ़ाई में ज़्यादा पैसा दे, देगी, और क्या करेगी, फूड देगी उनको कम पैसों पे। इस तरीके से गवर्नमेंट पॉवर्टी कम कर सकती है। और अनएम्प्लॉयमेंट कैसे कम कर सकती है कि अपनी तरफ से जॉब्स को क्रिएट करे। सो विद दिस हमारे OBJECTIVES OF GOVERNMENT कंप्लीट हो गए। इनकी फुल डेफिनेशन तुम्हें नोट्स में मिल जाएगी। ओके, तो विद दिस हमारा फर्स्ट पोर्शन हमारे चैप्टर का कंप्लीट हो गया है कि GOVERNMENT BUDGET होता क्या। अब हम नेक्स्ट पढ़ेंगे GOVERNMENT BUDGET के सारे पार्ट्स। अब GOVERNMENT BUDGET को छोटे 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 पार्ट्स में हम तोड़ देंगे और उसको डिटेल में पढ़ेंगे। So let's start the next topic. करते हैं components of the GOVERNMENT BUDGET। Before starting it मैं एक बार साइड हो रही हूँ, आप वीडियो पॉज करके इसका स्क्रीनशॉट ले लो। एंड में भी मैं फोटो डालूंगी इस बोर्ड की। ये जो है देखो, ये आपके पूरे चैप्टर का सबसे इम्पॉर्टेंट पार्ट है। अगर तुमने ये समझ लिया और एक बार इसको अपनी कॉपी में एज इट इज़ ड्रॉ करके रख लेना, आखिरी दिन जिस दिन तुम्हारा मैक्रो का एग्जाम होगा ना, इको का, तब तक तुम्हें ये हेल्प करेगा। क्यों बच्चे कंफ्यूज होते रहते हैं, एक बार तुम्हारे पास ये लिखा हुआ है तो जब भी कंफ्यूजन कोई माइंड में आएगा तुम इसको देख लोगे। तो इसका स्क्रीनशॉट लो। ओके डन। अब हम आते हैं अपने चैप्टर के पार्ट पे। अब हमें पढ़ना है COMPONENTS OF GOVERNMENT BUDGET। दो COMPONENTS होते हैं हमारे GOVERNMENT BUDGET के, बजट रिसिप्ट्स यानी कि कितनी कमाई होगी और बजट एक्सपेंडिचर यानी कि कितना खर्चा होगा। बजट रिसिप्ट्स की डेफिनेशन क्या है? All estimated receipts of government in a financial year, जितनी भी गवर्नमेंट की कमाई होगी इन अ फाइनेंशियल ईयर। और बजट एक्सपेंडिचर का मतलब क्या है? All estimated expenditure of government in a financial year, यानी कि गवर्नमेंट का जितना भी खर्चा होगा इन अ फाइनेंशियल ईयर। अब एक्सपेंडिचर को अभी भूल जाओ, अभी हम बस रिसिप्ट्स यानी कि कमाई की बात करेंगे। अब जो ये रिसिप्ट्स है ये दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाती है गवर्नमेंट की।
एक होती है REVENUE RECEIPT, ठीक है, और दूसरी होती है CAPITAL RECEIPT। ये तुम्हें याद रखना है। एक को कहते हैं आरआर, दूसरे को कहते हैं सीआर। तो आरआर वो रिसिप्ट्स होती हैं, बहुत ध्यान से सुनना, दैट क्रॉस मतलब है do not, do not create any liabilities nor reduces any asset. वो जो कोई लाइबिलिटी क्रिएट नहीं करती, क्रिएट मैंने यहाँ नहीं लिखा, do not create any liability nor reduces any asset. Liability मतलब क्या होता है? देखो लाइबिलिटी मतलब क्या होता है, पैसा चुकाना, पैसा चुकाना। फॉर एग्जाम्पल मैंने तुमसे पाँच सौ रुपये ले लिए तो वो मेरी लाइबिलिटी है कि मुझे एक ना एक दिन वो पाँच सौ रुपये तुम्हें वापस करने हैं। गवर्नमेंट ने लोन ले लिया तो गवर्नमेंट की लाइबिलिटी है कि उसे वो वापस करना है। तो आर आर REVENUE RECEIPT वो रिसिप्ट्स होती है जो हम, हमारी गवर्नमेंट के ऊपर कोई लाइबिलिटी नहीं डालता, यानी कि गवर्नमेंट के ऊपर कोई लाइबिलिटी नहीं है, उसके ऊपर कोई जिम्मा नहीं है कि उसे किसी का पैसा देना है। इसका मतलब होता है लाइबिलिटी। एंड एसेट्स क्या होते हैं? एसेट्स होती हैं हमारी चीज़ें, हमारी प्रॉपर्टी। तो जो आरआर होती है ना ही वो गवर्नमेंट की किसी प्रॉपर्टी के अंदर कमी करता है, यानी कि ऐसा नहीं होता कि गवर्नमेंट की कोई प्रॉपर्टी बिक जाए आरआर के अंदर। तो it does not create any liability nor reduces any asset. It is recurring in nature. Recurring मतलब क्या है? बार बार होता रहता है, हर साल होता है। इसका एग्जाम्पल पढ़ोगे तो समझ जाओगे, बार बार होता रहता है, रेकरिंग। नो रिटर्न ऑब्लिगेशन, यानी कि अगर एक बार गवर्नमेंट को ये वाली रिसिप्ट मिल गई तो गवर्नमेंट का कोई ऑब्लिगेशन नहीं है कि उसे तुम्हें फ्यूचर में रिटर्न करना ही करना है। फॉर एग्जाम्पल मैंने तुमसे पाँच सौ रुपये ले लिए तो मेरे पे ऑब्लिगेशन है रिटर्न करना ही करना है, बट अगर गवर्नमेंट को REVENUE RECEIPT मिल रहा है तो गवर्नमेंट के ऊपर कोई ऑब्लिगेशन नहीं है कि उसे रिटर्न करनी ही करनी है। अब इसके पढ़ते हैं एग्जाम्पल। इसके एग्जाम्पल होता है हमारा टैक्स रेवेन्यू और एक होता है नॉन टैक्स रेवेन्यू, यानी कि हमारी जो REVENUE RECEIPTS है उसमें क्या आते हैं, सारे के सारे टैक्सेस, इनकम टैक्स, जीएसटी, जितने भी टैक्सेस हैं वो हमारे गवर्नमेंट के REVENUE RECEIPT में आते हैं। तो अब आप सोचो, जब आप इनकम टैक्स गवर्नमेंट को दे सकते हो, जैसे तुमने ट्वेंटी परसेंट दिया अपनी कमाई पे, समझ लो तुमने दो लाख रुपए इनकम टैक्स दिया है, तो क्या तुम गवर्नमेंट को जाके चैलेंज कर सकते हो कि मैंने दो लाख रुपए दिया है, मेरे तो शहर में मेट्रो बनवा दो भैया, हमने बीस लाख दिया, हमारे शहर में मेट्रो बनवा दो, हमारी सड़क ठीक करा दो, यहाँ खंभा लगवा दो। क्या तुम गवर्नमेंट को जाके बोल सकते हो कि हमने इनकम टैक्स दिया, ऐसा करो? नहीं, गवर्नमेंट पे कोई ऑब्लिगेशन नहीं है और ये रेकरिंग इन नेचर है, इनकम टैक्स तुम्हें देना ही पड़ेगा। या फिर क्या है हमारा जीएसटी, जीएसटी तुम्हें देनी है, तुम गवर्नमेंट से जाके जीएसटी पे कुछ मांग नहीं सकते हो। तो ये क्या है, these are the receipts which are recurring in nature and इन पे गवर्नमेंट की कोई ऑब्लिगेशन नहीं है। एंड फर्दर ऑन ये ना ही कोई लाइबिलिटी क्रिएट करते हो, तुम्हें इनकम टैक्स देना ही देना है, जीएसटी देनी ही देनी है, वैट वैल्यू एडेड टैक्स देना ही देना है।
और कोई भी रिड्यूस नहीं होता है। एसेट गवर्नमेंट की तो इनकम ही बढ़ रही है, इनकम टैक्स आ रहा है, और बाकी एक होती है गवर्नमेंट की नॉन टैक्स रेवेन्यू, वो भी अभी आगे बताती हूँ। तो गवर्नमेंट के जेब से कुछ नहीं जा रहा है, उसके एसेट्स भी रिड्यूस नहीं हो रहे, ना उसके ऊपर कोई लाइबिलिटी आ रही है। ठीक है, अब इतना समझ में आ गया। अब हम रेवेन्यू रिसिप्ट्स को और पार्ट्स में तोड़ देंगे। क्या है उसकी, एक है टैक्स रेवेन्यू। टैक्स रेवेन्यू में सारी वो जो टैक्सेस के थ्रू आती हैं, और नॉन टैक्स रेवेन्यू में वो है जो बिना टैक्स के आते हैं, यानी कि टैक्स के अलावा भी गवर्नमेंट कमाई करती है। ये रेड बॉक्स को मत देखना, ये बाद में पढ़ेंगे। तो यहाँ आपको देखना है non tax revenue and tax revenue. तो I hope तुम्हें समझ में आ रहा होगा। तो नॉन टैक्स रेवेन्यू दो पार्ट में डिवाइड होता है और टैक्स रेवेन्यू भी दो पार्ट में डिवाइड होता है। टैक्स रेवेन्यू यानी कि गवर्नमेंट को टैक्स दो टाइप से मिलता है, एक होता है डायरेक्ट टैक्स जिसको डीटी बोल दो, और एक होता है इनडायरेक्ट टैक्स जिसको आप आईटी बोल दो। डायरेक्ट टैक्स वो होता है जिसके ऊपर लगा है वो ही पे करेगा, यानी कि liability to pay the tax is on the same person. यानी कि अगर मैंने ने बीस हज़ार रुपये कमाए हैं, अगर उस पर सपोज कोई टैक्स लगना है तो वो मैं ही पे करूँगी, मेरे चाचा या फर्दर ऑन मैं किसी और को नहीं कह सकती कि मेरी जगह तो वो पे कर दे। तो डायरेक्ट टैक्स वो होते हैं जिनका पे करने की लाइबिलिटी उसी इंसान पर होती है जिस पर वो लगा होता है। तो डायरेक्ट टैक्स वो है जिस पर लगा है वही पे करेगा। नेक्स्ट है आपका इनडायरेक्ट टैक्स। डायरेक्ट टैक्स का एग्जाम्पल क्या है? इनकम टैक्स सबसे पहला, हाउस टैक्स। अब हाउस टैक्स तुम्हारे पापा ही तो बढ़ेंगे, तुम्हारे पापा जाके अपने दुकान के नौकर को थोड़ी कहेंगे भाई मेरा इनकम टैक्स भर दियो या मेरा हाउस टैक्स भर दियो या अपने चाचा को या अपने किसी दोस्त को, नहीं, जिसके ऊपर लगा है वो ही भरेगा। तो डायरेक्ट टैक्स वो है कि जिसके ऊपर लगा है वो ही भरेगा। तो इसमें आते हैं इनकम टैक्स, हाउस टैक्स हो गया, ये सब क्या हमारे डायरेक्ट टैक्स, गवर्नमेंट ये डायरेक्टली हमसे ले लेती है। नेक्स्ट है इनडायरेक्ट टैक्स। इनडायरेक्ट टैक्स में ऐसा होता है कि सपोज ये लगा है एक इंसान पे, सपोज लगा है ए के ऊपर और ए इसको बी को ट्रांसफर कर देगा, यानी कि टैक्स लगा बीस परसेंट का ए के ऊपर, बट जो ए है वो पे नहीं करेगा, उसकी जगह बी पे करेगा। अब ऐसा किस सिचुएशन में होता है? होता है ऐसे, ये होता है value added tax, excise duty. हमारे जो इनडायरेक्ट टैक्स है वो लगता है एक इंसान पर है पर पे दूसरा कर सकता है। जैसे कि अगर आप रेस्टोरेंट में खाना खाने जाते हो तो रेस्टोरेंट्स के ऊपर टैक्स लगते हैं, बट वो टैक्स वो हमसे लेते हैं। आप मूवी देखने जाते हो तो वहाँ पे भी आपसे टैक्स लिया जाता है, वो एक्चुअल में लगता तो सिनेमाज पर है बट वो लेते हमसे हैं। तो ये टैक्स वो जो एक इंसान दूसरे से दिलवा देता है उसको हम क्या कहते हैं?
हमारा इनडायरेक्ट टैक्सेस। तो आई होप तुम्हें डायरेक्ट इनडायरेक्ट टैक्स समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट है हमारा non tax revenue. Non tax revenue में दो पार्ट्स में डिवाइड होता है, एक कमर्शियल और एक एडमिनिस्ट्रेटिव। कमर्शियल में क्या होता है, गवर्नमेंट की कमाई है। ये कौन सी कमाई? कमर्शियल कमाई, जो गवर्नमेंट कुछ सर्विस प्रोवाइड करके लेती है। जैसे कि गवर्नमेंट आपको पोस्ट, पोस्ट देती है ना, आप लेटर भेज सकते हो, टेलीग्राम भेज सकते हो, मनी ऑर्डर भेज सकते हो, तो गवर्नमेंट की उसमें भी थोड़ी बहुत कमाई होती है, वो हो गया। दूसरा क्या हो गया, टोल्स। गवर्नमेंट ने रोड बनवाई, उससे गवर्नमेंट को टोल आ गया। और क्या हो गया, सपोज करो गवर्नमेंट ने किसी को लोन दिया है, किसी को, दूसरी कंट्री को, हमारी कंट्री में किसी को, तो जब उस लोन की रीपेमेंट होगी, जब वो लोन वापस मिलेगा इंटरेस्ट के साथ, तो भी गवर्नमेंट का क्या होगा, गवर्नमेंट की इनकम बनेगी, गवर्नमेंट की रिसिप्ट आएगी। तो ये कमर्शियल है, गवर्नमेंट ने पहले कुछ दिया फिर उससे कमाई कर ली। और एडमिनिस्ट्रेटिव के अंदर गवर्नमेंट कुछ देती नहीं है, बस कमाई कमाई होती है। वो कौन कब होती है, जब कोई फीस देनी पड़ती है। जैसे कि सरकारी एग्जाम होते हैं तो फीस लेते हैं, फॉर्म भरना होता है तो उसकी फीस होती है। नेक्स्ट क्या है, फाइन्स। आप स्कूटी पे जाते हो, हेलमेट नहीं लगाते हो, फाइन लग जाता है, चालान कट जाता है पाँच सौ रुपये का, हज़ार रुपये का, दैट इज फाइन जो आपके ऊपर लगता है वो गवर्नमेंट की जेब में जाता है। पेनल्टीज, तुमने कोई गलत काम कर दिया, तुम्हारी पेनल्टी लग गई, तो वो क्या हुआ, गवर्नमेंट की जेब में जाएगा। गवर्नमेंट ने कुछ दिया थोड़ी था। कमर्शियल रिसिप्ट्स में तो गवर्नमेंट ने पोस्टेज प्रोवाइड करी, सड़क बनवाई, टोल मिला, लोन दिया, रेवेन्यू आया, बट इसमें गवर्नमेंट कुछ देती नहीं है, बस आ रहा है। एस चीट्स, बच्चे इसमें कंफ्यूज होते हैं, ये बताती हूँ एस चीट्स क्या होता है। सपोज करो देयर इज अ पर्सन जिसका नाम है ए, ठीक है, ए बहुत ज़्यादा अमीर है, इसके पास बहुत सारी प्रॉपर्टी है, बहुत सारी प्रॉपर्टी है, बट ना तो इसने शादी करी, ना इसके कोई बच्चे हैं, ना ही इसका कोई रिश्तेदार है, और ना ही इसने अपनी विल लिखी है, यानी कि इसके मरने के बाद कुछ नहीं पता कि इसका सारा पैसा, इसकी इतनी सारी प्रॉपर्टी किसके पास जाएगी। तो उस का कोई घर वाला नहीं है और उसके आगे पीछे कोई नहीं है, उसने कोई विल नहीं लिखी है, तो उसकी जितनी भी प्रॉपर्टी है वो गवर्नमेंट के पास चली जाती है। तो ये भी गवर्नमेंट का फ्री फंड का रेवेन्यू बन जाता है। तो ये हमारा REVENUE RECEIPT हमारा कंप्लीट, आई होप तुम्हें समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट आ जाओ अपने CAPITAL RECEIPTS में। CAPITAL RECEIPTS, CAPITAL RECEIPTS क्या है? It creates a liability. Liability क्या थी? जिम्मा, पैसा देने का। क्रिएट करेगा ये लाइबिलिटी और एसेट्स को भी रिड्यूस करेगा। It will create a liability and it will reduce a asset. बहुत ध्यान से लर्न कर लो इस लाइन को, ठीक है। अब इसके एग्जाम्पल्स क्या हैं? रिकवरी ऑफ लोन, यानी कि गवर्नमेंट ने अमेरिका को लोन दिया दस करोड़ का, सपोज कर लो, वैसे वो लेंगे नहीं हमारे से, बट हमने दिया है, हमने अमेरिका को दस करोड़ का लोन दिया है, ठीक है। अब अमेरिका ने हमें वो लोन वापस कर दिया, विद इंटरेस्ट। तो दैट मीन्स हमारा एसेट जो है वो कम हो जाता है। क्यों? देखो तुम्हारे जो कर्जदार होते हैं वो भी तुम्हारा एसेट है, तुम्हारे डेप्टर्स जिसको तुमने पैसा दिया है लोन पे वो तो भी तुम्हारे एसेट होते हैं, वो तुम्हारी प्रॉपर्टी है जब तक वो तुमने उन्होंने तुम्हारे को पैसे नहीं दिए हैं। तो जब अमेरिका ने अपना लोन चुका दिया तो इंडिया का एसेट कम हो गया, और एसेट कम हो गया मतलब CAPITAL RECEIPT है। नेक्स्ट हो गया बोरोइंग्स एंड लाइबिलिटीज। बोरोइंग क्या, अब सपोज कर लो इंडिया ने 10 करोड़ रुपए मांग लिए अमेरिका से, अमेरिका ने दे दिए, तो अब इंडिया के ऊपर क्या आ गई, लाइबिलिटी आ गई। इट क्रिएट्स अ लाइबिलिटी। इस सिचुएशन में लाइबिलिटी क्रिएट हो रही है, लाइबिलिटी क्रिएट हो गई कि अब 10 करोड़ रुपए विद इंटरेस्ट इंडिया को कभी ना कभी तो देने ही पड़ेंगे हमारी, किसको, कौन है, अमेरिका को, ठीक है। Next other receipts. Other receipts में गाइस तो अब पढ़ना है हमें other receipts of the government. तो अदर रिसिप्ट्स में आती है मेनली डिसइन्वेस्टमेंट। डिसइन्वेस्टमेंट वो प्रोसीजर होता है जब गवर्नमेंट अपना कोई भी एसेट जिसको हम पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग कहते हैं उसे बेच देती है। कई बार ऐसी सिचुएशन होती है कि गवर्नमेंट को डिसइन्वेस्टमेंट करनी पड़ती है। अभी हाल ही में डिसइन्वेस्टमेंट हुई थी, अगर आपको याद हो न्यूज़ में आया था, गवर्नमेंट ने अपनी काफ़ी सारे पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स को बेच दिया था इकोनॉमी को स्टेबल करने के लिए। तो जब उसको बेचेगी तो ऑब्वियस है क्या कि रेसिप्ट आएगी, यानी कि गवर्नमेंट पे पैसा आएगा, पर रेसिप्ट तो आ रही है पर गवर्नमेंट का जो एसेट है वो कम हो रहा है, इसीलिए CAPITAL RECEIPTS में इट क्रिएट्स लाइबिलिटी और रिड्यूसेस एसेट, तो इसमें एसेट रिड्यूस हो गया। नेक्स्ट आ गया आपका स्मॉल सेविंग। स्मॉल सेविंग में देखो पोस्ट ऑफिस जो होता है उसमें अलग-अलग स्कीम आती रहती है, केवाईसी हो गई, प्रधानमंत्री योजना, अलग-अलग स्कीम्स आती रहती है, उसमें लोग अपना पैसा डलवाते हैं स्मॉल अमाउंट में। तो वो पैसा कभी ना कभी ऑब्वियस है गवर्नमेंट के पास अभी आ जाता है, फिर धीरे-धीरे गवर्नमेंट को रिटर्न करना होता है। या फिर एनआरआई डिपॉजिट, जो बाहर के देश में लोग जॉब कर रहे होते हैं वो अपना पैसा यहाँ डिपॉजिट कराते हैं, बट ऐसा नहीं है कि वो हमेशा का हो जाता है, गवर्नमेंट का ही हो जाता है। एट द एंड गवर्नमेंट को उसको वो देना पड़ेगा वापस, जब है ना उनको चाहिए वो निकल विड्रॉ करवा सकते हैं। तो इसीलिए आ तो रही है, रिसिप्ट तो आ रही है, बट जब गवर्नमेंट को पता है कि एनआरआई डिपॉजिट सपोज गवर्नमेंट के पास आ, आ गया है, गवर्नमेंट के पास एनआरआई डिपॉजिट आया मतलब रिसिप्ट आ गई, बट गवर्नमेंट वो डिपॉजिट ये थोड़ी हमेशा के लिए रख लेगी, रिटर्न भी तो करना पड़ेगा। तो जब भी कोई चीज़ रिटर्न करने का जिम्मा हमारे सर पे होता है तो वो लाइबिलिटी क्रिएट हो जाती है। तो CAPITAL RECEIPTS में चार चीज़ें आती हैं, इस सबको भूल जाओ। और ये देखो रिकवरी ऑफ लोन, Borrowings and liability, other receipts and small saving. ठीक है, अब revenue receipts neither creates liability nor reduces any asset, और CAPITAL RECEIPTS create a liability और reduces the asset. इसके साथ साथ हमारा जो बजटरी रिसिप्ट्स था वो कंप्लीट हो गया। आई होप तुम्हें ये अच्छे से समझ में आ गया होगा। कोई भी प्रॉब्लम हो तो अभी पूछ सकते हो कमेंट करके या इंस्टाग्राम पे डीएम करके। ओके, अब आ जाते हैं हम अपने बजटरी एक्सपेंडिचर यानी कि गवर्नमेंट के खर्चे के बारे में हम अभी बात करेंगे कि गवर्नमेंट क्या-क्या खर्चा होता है। ठीक है, तो एक होता है REVENUE EXPENDITURE, रेवेन्यू, ठीक है, और दूसरा है हमारा CAPITAL EXPENDITURE। तो पहले REVENUE EXPENDITURE करते हैं। इट तो REVENUE EXPENDITURE में it neither reduces any liability, यानी गवर्नमेंट की जो लाइबिलिटीज हैं उसमें कोई चेंज नहीं आएगा, नॉर क्रिएट एनी एसेट, ना ही कोई गवर्नमेंट का एसेट क्रिएट होगा। तो गवर्नमेंट देखो इसमें खर्चा तो करा है गवर्नमेंट ने, गवर्नमेंट ने खर्चा तो कर दिया अपने पास से, पैसे तो खर्च हो गए गवर्नमेंट की जेब से, पर ना तो कोई लाइबिलिटी कम हुई, ना तो कोई उसके ऊपर से लाइबिलिटी क्या होता है किसी को पैसे देने का अगर जिम्मा है तुम्हारे ऊपर, ना तो कोई लाइबिलिटी कम हुई, या फिर अगर तुम पैसे खर्च करते हो तो तुम कोई प्रॉपर्टी खरीदते हो, चीज़ खरीदते हो, ना ही इसमें कोई एसेट क्रिएट हुआ है। तो ये ऐसी कौन सी चीज़ है भैया, ना तो हमारी लाइबिलिटी उतर रही है ना हमारा एसेट क्रिएट हो रहा है। तो वो है हमारी salaries, old age pension, scholarships, जो कंपलसरी चीज़ें गवर्नमेंट को देनी ही देनी होती है, ठीक है, वो होती है हमारी REVENUE EXPENDITURE। They are recurring in nature, यानी ओल्ड एज पेंशन देनी ही देनी है। रेकरिंग वो होती है जो बार बार चलती रहती है, हर महीने हर साल जो देना ही देना है। इंटरेस्ट क्या, अगर गवर्नमेंट ने कोई लोन लिया है तो इंटरेस्ट तो देना ही है, खर्चा तो होगा ही इंटरेस्ट का, भाग थोड़ी सकता है गवर्नमेंट उससे। सैलरीज एम्प्लॉयज़ की देनी ही देनी है, अगर कोई स्कॉलरशिप वगैरह गवर्नमेंट जो ऑन करती है वो सब गवर्नमेंट को पे करना ही करना है, पर वो ना तो गवर्नमेंट की कोई लाइबिलिटी रिड्यूस करती है, ना ही गवर्नमेंट के लिए कोई एसेट क्रिएट करता है। ऐसा खर्चा, कौन सा वाला खर्चा, REVENUE EXPENDITURE वाला खर्चा। अब आ जाओ नेक्स्ट खर्चे पे, क्या है, CAPITAL EXPENDITURE। कैपिटल एक्सपेंड करी है, कैपिटल का खर्चा हुआ है। अब ये वाला जो खर्चा है ये होता है प्रॉफिटेबल, इससे हमारे एसेट्स भी क्रिएट होते हैं और लाइबिलिटी रिड्यूस होती है। इट क्रिएट एसेट्स यानी कि कोई प्रॉपर्टी बनेगी, और रिड्यूसेस लाइबिलिटी यानी कि सर पे से पैसा चुकाने का जो जिम्मा है वो हट जाएगा, किसी ना किसी की लाइबिलिटी हट जाएगी। They are non recurring in nature, ज़रूरी नहीं है ये काम हमें हर साल हर महीने करना पड़े। ऐसे कौन से काम है जैसे कि कंस्ट्रक्शन ऑफ रोड, एक बार रोड बन गई, गवर्नमेंट ने बना दी, तो क्या हमारा एसेट क्रिएट हो गया। गवर्नमेंट ने रोड बनाई, मेट्रो बनाई, पब्लिक कोई भी ट्रांसपोर्ट बनाया, हमारा एसेट बन गया।
और क्या हुआ, रीपेमेंट ऑफ लोन। गवर्नमेंट ने जो 10 करोड़ का लोन लिया था अमेरिका से, मैंने अभी लास्ट एग्जांपल में बताया था, गवर्नमेंट ने उसे रीपे कर दिया, वापस कर दिया सूद समेत अमेरिका को। तो क्या हुआ, लाइबिलिटी जो गवर्नमेंट हमारे सर पे थी लाइबिलिटी, वो रिड्यूस हो गई। तो आई होप तुम्हें CAPITAL EXPENDITURE भी समझ में आ गया होगा। इट क्रिएट्स एसेट्स और रिड्यूस लाइबिलिटी। या तो कोई एसेट क्रिएट कर देगा हमारे लिए या कोई लाइबिलिटी रिड्यूस कर देगा। जो हमारे ऊपर कुछ टेंशन थी, किसी का कुछ पैसा देना है, वो रिड्यूस कर देगा। सो आई होप तुम्हें समझ में आ गया हो। विद दिस, ओके, तो विद दिस हमारे आधा से ज़्यादा चैप्टर कंप्लीट हो गया। बस हमें टाइप्स ऑफ बजट पढ़ना है और एक और टॉपिक है, फिर हमारा चैप्टर कंप्लीट। वो टॉपिक्स मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में पढ़ाऊंगी। आई होप ये वीडियो में मैंने जितना पढ़ाया है तुम्हें अच्छे से समझ में आ गया होगा। बाकी इकोनॉमिक्स के चैप्टर की वीडियो तुम्हें लिंक में डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, नोट्स लिंक में डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर सकते हो, कोई क्वेरी है मुझसे पूछ सकते हो, I will be there for you to answer you. तो उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Follow me on Instagram and I request all the commerce students या जिनके पास भी इकोनॉमिक्स है, प्लीज़ अपने सारे क्लासमेट्स के साथ मेरी वीडियो को शेयर कर देना। एंड अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब कर दो एंड लाइक भी करना वीडियो को एंड मुझे कमेंट करके बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी है और कोई प्रॉब्लम है तो मुझसे पूछ सकते हो। So I meet you in the next video, till then.